संख्याओं का मिलन। गोलू मोलू अपनी मम्मी के साथ मॉल में शॉपिंग करने जाते हैं।
मम्मी, कई दिनों से हम कहीं घूमने नहीं गए।
हाँ मम्मी, हमें कहीं घुमाने ले चलो ना। अच्छा धैर्य रखो, चलती हूँ। आज तुम लोगों को मॉल ले चलती हूँ, जहाँ तुम घूम भी लोगे और मैं कुछ सामान भी खरीद लूँगी।
हाँ।
लो आ गए मॉल। चलो पहले कुछ सामान खरीद लेते हैं। बच्चों, स्टोर में देखो दाल के पैकेट कहाँ रखे हैं।
इस तरफ़ रखे हैं माँ।
इसमें से दो पैकेट ले लेते हैं।
इस पर दाम क्या लिखा है? अस्सी रुपये।
ठीक है, तो दो पैकेट के कितने दाम हो गए?
नहीं पता माँ, मैं लिखकर जोड़ता हूँ।
ठीक है, जोड़कर बताओ।
ये कुल मिलाकर एक सौ साठ हो गए।
हाँ, मतलब एक किलो दाल की कीमत एक सौ साठ रुपये हो गई। आओ अब कुछ चीजें और ले लेते हैं।
मम्मी, वहाँ पर ढेर सारे खिलौने हैं, मुझे भी खिलौने चाहिए।
वो बाद में लेंगे, पहले कुछ खाने की चीज ले लेते हैं। गोलू मोलू, तुम दोनों वहां जाओ और बिस्कुट और नमकीन के पैकेट ले आओ।
ये लो मम्मी।
ये लो मम्मी। इनके पीछे लिखे हुए मूल्य को देखो। एक पर चालीस तथा दूसरे पर पचास लिखा है। मोलू, अब तुम बताओ कि दोनों के कुल मिलाकर कितने मूल्य हुए? अभी मैं छोटा हूँ मम्मी, मुझे नहीं आएगा। इन दोनों के मूल्यों को जोड़ने के लिए तुम्हें पहले इन दोनों संख्याओं को ऊपर नीचे लिखना होगा और संख्याओं के दाहिने तरफ से अंकों को जोड़ना होगा।
मैंने जोड़ लिया।
तो बताओ।
नब्बे हुआ।
ठीक है, हमने बहुत सारा सामान खरीदा। अब तुम दोनों इन सामानों के पीछे लिखे हुए मूल्यों को अपनी कॉपी पर जोड़ो और बताओ कि हमने आज कितने की खरीदारी की।
मम्मी, हमने कुल पाँच सौ साठ रुपये की खरीदारी की।
अब इसे इस बिल से मिलाओ।
इसमें तो छह सौ लिखा है।
तुमने सही से इन सामानों के दामों को नहीं जोड़ा है, फिर से देखो।
आपने सही कहा, मैं बिस्कुट का मूल्य जोड़ना भूल गया।
अब सही जोड़ आया?
हाँ मम्मी।
चलो तुम्हारी घुमाई भी हो गई और पढ़ाई भी।